हेलो प्यारे बच्चों, NCERT गणित कक्षा 10 में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 15.1 के शेष सवाल। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या 16 से। किसी कारण 12 खराब पेन 132 अच्छे पेनों में मिल गए हैं। केवल देखकर यह नहीं बताया जा सकता कि कोई पेन खराब है या अच्छा है। इस मिश्रण में से एक पेन यादृच्छिक निकाला जाता है। निकाले गए पेन की अच्छा होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमें पेन के अच्छा होने की प्रायिकता बतानी है। तो बच्चों हमारे पास जो ख़राब पेन है वो 12 हैं, अच्छे पेन हैं 132, तो कुल पेन हो जाएंगे हमारे पास 144। तो कुल संभावित परिणाम भी कितने हो जाएंगे 144। अब एक पेन उसके अंदर से यादृच्छिक निकाला गया है, तो हमें बताना है कि पेन के अच्छा होने की प्रायिकता क्या होगी। तो हमें अच्छा पेन होने की प्रायिकता बतानी है। तो बच्चों प्रायिकता क्या होती है? प्रायिकता होती है कोई भी जो घटना है उसके अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में कुल संभावित परिणामों की संख्या। तो यहाँ पर हमारे पास घटना अच्छा पेन आने की, तो अच्छा पेन के अनुकूल परिणामों की संख्या हमारे पास है 132, क्योंकि हमारे पास 132 अच्छे पेन हैं, बटे कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं 144, तो 132 बटा 144 ये हो जाएगा। इसको थोड़ा सा हल कर लेते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा ग्यारह बटे बारह अच्छा पेन के आने की प्रायिकता। अगला प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 17 है, 20 बल्बों के एक समूह में 4 बल्ब खराब हैं। इस समूह में से एक बल्ब यादृच्छिक निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि यह बल्ब खराब होगा? दूसरा पार्ट है, मान लीजिए एक में निकाला गया बल्ब खराब नहीं है और ना ही इसे दोबारा बल्बों के साथ मिलाया जाता है। अब शेष बल्बों में से एक बल्ब को यादृच्छिक निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि यह बल्ब खराब नहीं होगा? यहाँ पर हमारे पास कुल बल्ब हैं 20, तो कुल संभावित परिणाम हो जाएंगे 20। बच्चों को यहाँ पर खराब बल्ब हैं वो 4 हैं, इस 20 में से 4 बल्ब क्या हैं? खराब हैं। तो अच्छे बल्ब कितने बच जाएंगे? 20 घटा 4 16, 16 बल्ब हमारे पास क्या हैं? अच्छे हैं। अब हमें प्रायिकता बतानी है कि खराब बल्ब के आने की प्रायिकता क्या होगी।
खराब बल्ब के आने की प्रायिकता क्या होगी? तो बच्चों यहाँ पर खराब बल्ब के अनुकूल जो परिणाम है उनकी संख्या हमारे पास है चार, क्योंकि चार बल्ब हैं वो खराब हैं, बटे कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं बीस, तो चार बटे बीस ये हो जाएगा एक बटा पाँच। सेकंड पार्ट में बच्चों ये कहा है कि मान लीजिए जो प्रश्न संख्या जो इसका पहला पार्ट है कि पहले पार्ट के अंदर जो बल्ब हमने निकाला था वो मान लो कि वो बल्ब ख़राब नहीं था, मतलब वो बल्ब क्या था, अच्छा था, और उसको निकाल के एक साइड में रख दिया और बाकी बचे हुए में से एक और बल्ब निकाला जाता है और इसकी क्या प्रायिकता होगी कि जो बल्ब निकाला है वो बल्ब क्या होगा, ख़राब नहीं होगा, मतलब वो क्या होगा, अच्छा होगा। तो बच्चों यहाँ पर कुल बल्ब हमारे पास बीस थे, ठीक है। अब पहले पार्ट में कह रखा है कि एक बल्ब निकाल लिया था और ये मानना है कि उसमें जो पार्ट एक में जो बल्ब निकाला गया है वो बल्ब क्या है, ख़राब नहीं है, यानी अच्छा बल्ब था वो, उसको एक साइड में रख दिया है। तो हमारे पास बल्ब हो गए अब उन्नीस, क्यों? क्योंकि कुल जो बल्ब थे उसके अंदर से एक बल्ब अच्छा निकाल के एक साइड में रख दिया, तो हमारे पास अब बल्ब रह गए कुल उन्नीस, ठीक है। और अच्छे बल्ब हमारे पास थे पहले सोलह, उसमें से एक बल्ब निकाल के एक साइड में रख दिया, तो हमारे पास अब जो अच्छे बल्ब थे वो बच गए पंद्रह, अच्छे बल्ब हमारे पास रह गए अब पंद्रह, और कुल बल्ब हमारे पास हो गए अब उन्नीस। तो अब उसके अंदर से उसने एक बल्ब और निकाला है, तो वो जो बल्ब निकालेगा वो बल्ब निकालेगा उन्नीस के अंदर से, और वो बल्ब की प्रायिकता पूछी है कि क्या होगी कि वो ख़राब नहीं होगा, उसके ख़राब नहीं होने की प्रायिकता क्या होगी। ख़राब नहीं का मतलब है अच्छा होगा, तो अच्छा होने की प्रायिकता क्या होगी, तो अच्छा आएगा वो अच्छे ही बल्बों के अंदर से आएगा, और अच्छे बल्ब हमारे पास पहले थे सोलह, अब हो गए पंद्रह। प्रायिकता पी हो जाएगी खराब बल्ब नहीं, यानी कि अच्छे बल्ब के आने की प्रायिकता वो हमारे पास होगी अच्छे बल्ब के अनुकूल परिणामों की संख्या। अच्छे बल्ब हमारे पास पहले थे सोलह, एक को हम निकाल कर अलग रख दिया तो कितने बच गए पंद्रह, बटे कुल संभावित परिणाम। कुल परिणाम हमारे पास पहले थे बीस, अब रह गए उन्नीस। क्यों? क्योंकि हमने एक बल्ब को निकाल के एक साइड में रख दिया है, तो पंद्रह बटे उन्नीस ये इसका आंसर होगा।
प्रश्न संख्या अठारह है, एक पेटी में नब्बे डिस्क हैं जिन पर एक से नब्बे तक संख्याएं अंकित हैं। यदि इस पेटी में से एक डिस्क यादृच्छिक निकाली जाती है तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी। नंबर एक, दो अंकों की एक संख्या, नंबर दो, एक पूर्ण वर्ग संख्या, नंबर तीन, पाँच से विभाज्य एक संख्या। इस प्रश्न में बच्चों कुल डिस्क नब्बे है जिसके ऊपर एक से नब्बे तक संख्याएं लिखी हुई हैं, तो हमारे पास कुल संभावित परिणाम भी हो जाएंगे नब्बे। अब उनके अंदर से एक डिस्क को निकाला जाता है तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि निकाली गई जो डिस्क है उसके ऊपर दो अंकों की एक संख्या लिखी आएगी, या एक पूर्ण वर्ग संख्या लिखी आएगी, या फिर पाँच से विभाज्य एक संख्या लिखी होगी। इसकी हमें प्रायिकता बतानी है। तो बच्चों दो अंकों की संख्या एक से लेकर के और नब्बे तक कितनी होंगी? दो अंकों की संख्या शुरू हो जाएंगी दस से और कहाँ तक चलेंगी? निन्यानवे तक, नाइन्टी नाइन तक। परंतु बच्चों हमारे पास जो डिस्क है वो सिर्फ नब्बे ही है, उस पर संख्याएं सिर्फ नब्बे तक है। तो हमें देखना है दस से लेकर के और नब्बे तक कितनी दो अंकों की संख्याएं हैं। तो बच्चों ये हो जाएंगे हमारे पास इक्यासी संख्याएं। तो कुल अनुकूल परिणाम हो जाएंगे इक्यासी बटे कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं नब्बे। इस थोड़ा सा हल कर लेते हैं, नौ बटा दस, ये हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा एक पूर्ण वर्ग संख्या, एक पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्याएं कौन सी होती हैं जिनका पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाए। तो बच्चों हमारे पास पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगी, एक तो एक होगी सबसे पहले, तो फिर होगी चार, फिर नौ, फिर सोलह, फिर पच्चीस, फिर छत्तीस, उनचास, चौंसठ और इक्यासी। ये कुल संख्या हमारे पास हो जाएंगी नौ। नौ संख्याएं हमारे पास पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी। तो अनुकूल परिणाम हो जाएंगे नौ बटे कुल परिणाम हमारे पास है नब्बे, तो नौ बटे नब्बे यानी एक बटा दस, नौ से इसको काट दिया हमने। फिर पाँच से विभाज्य एक संख्या, अब एक से लेकर नब्बे तक पाँच से भाग होने वाली संख्याएं कौन कौन हैं? पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर, पिचहत्तर, अस्सी, पिचासी और नब्बे। तो हमारे पास पाँच से विभाज्य संख्या हो जाएंगी कुल अठारह, और अठारह हो जाएंगे हमारे पाँच से विभाज्य के अनुकूल परिणामों की संख्या, और कुल संभावित परिणाम हमारे पास हैं नब्बे, अठारह बटे नब्बे। इसको थोड़ा हल करेंगे, एक बटे पाँच, ये आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उन्नीस।
प्रश्न संख्या उन्नीस है, एक बच्चे के पास ऐसा पासा है जिसके फलकों पर निम्नलिखित अक्षर अंकित है, A B C D E F, sorry A, A B C D E A, ये उसके ऊपर अंकित है। अब पासा होता है, पासे के छह फलक होते हैं, तो इसके ऊपर छह ही अक्षर लिखे हुए हैं, A B C D E और ए। इस पासे को एक बार फेंका जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि ए प्राप्त होगा या फिर सेकंड में है डी प्राप्त होगा। बच्चों यहाँ पर पासे के लिए जो कुल संभावित परिणाम होंगे वो छः होंगे। क्यों? क्योंकि पासे को अगर एक बार फेंका जाता है तो कुल संभावित परिणाम होते हैं वो छः ही होते हैं। अब यहाँ पर है कि ए के प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगी। अब बच्चों वहाँ पर उस फलक के ऊपर, उस पासे के ऊपर दो बार ए लिखा हुआ है, तो ए के अनुकूल परिणाम हो जाएंगे हमारे पास दो, और कुल संभावित परिणाम है छः, तो दो बटा छः एक बटा तीन। क्यों दो इसलिए हो जाएंगे क्योंकि पासे पर दो बार ए लिखा हुआ है। अगला है डी प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगी। अब उस पासे के ऊपर जो डी है वो सिर्फ एक बार है, तो डी के अनुकूल परिणाम हो जाएंगे एक और कुल संभावित हो जाएंगे छः, तो एक बटा छः ये आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस को पढ़ते हैं। मान लीजिए आप एक पासे को आकृति पंद्रह दशमलव छः में दर्शाए आयताकार क्षेत्र में यादृच्छिक रूप से गिराते हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि यह पासा एक मीटर व्यास वाले वृत्त के अंदर गिरेगा। तो बाकी प्रश्नों की तरह ये प्रश्न है। यहाँ पर एक आयत दे रखा है जिसकी लंबाई तीन मीटर है, चौड़ाई दो मीटर है, और इसके अंदर एक वृत्त बना रखा है जिसकी जो व्यास है वो है एक मीटर। तो बच्चों अब पासे को गिराया जाता है, तो ये बता बताना है कि प्रायिकता क्या होगी कि जो पासा हमने फेंका है, गिराया है, वो वृत्त के अंदर गिरेगा। तो बच्चों यहाँ पर हम पासे को उछालेंगे तो वो वृत्त के अंदर गिरे या न गिरे, लेकिन इस आयत के अंदर तो गिरेगा ही गिरेगा। तो यहाँ पर जो कुल संभावित परिणाम होंगे वो हो जाएंगे इस आयत का क्षेत्रफल, यानी जितना ये एरिया है पासे के वृत्त के अंदर गिरने की के अनुकूल जो परिणाम होंगे वो हमारे पास होंगे जितना इस वृत्त का एरिया है, जितना इस वृत्त का क्षेत्रफल है, जितनी वृत्त ने जगह घेर रखी है, तो वो हो जाएगी उसके अनुकूल परिणामों की संख्या। तो यहाँ पर आयताकार क्षेत्र की लंबाई है तीन मीटर, चौड़ाई है दो मीटर। इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा हमारे पास वो हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई तीन गुणा दो, छः वर्ग मीटर। ये है आयत का क्षेत्रफल। अब इसके अंदर एक वृत्त जिसके अंदर हमें उसको डालना है, तो वृत्त का क्षेत्रफल और निकाल लेते हैं हम। वृत्त का क्षेत्रफल हमारे पास सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर. यहाँ पर पाई हमारे पास है बाईस बटे सात ले सकते हैं हम, आर त्रिज्या, देखो इसकी यहाँ पर जो व्यास है बच्चों वो आपके पास है एक मीटर, तो त्रिज्या क्या होती है, त्रिज्या हमेशा व्यास की आधी होती है, तो एक बटा दो इसका वर्ग यानी एक बटा दो गुणा एक बटा दो, तो ये आपके पास हो जाएगा। इसको हम काट देते हैं, ऊपर आएगा हमारे पास ग्यारह बटे चौदह, दो से काट दिया हमने, ग्यारह बटे चौदह वर्ग मीटर, ये हो जाएगा हमारे वृत्त का क्षेत्रफल। या फिर आपको इसको यहाँ से आप पाई का मान न रख के पाई को पाई रख सकते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, आर यानी एक बटा दो गुणा एक बटा दो, या कह देंगे हम पाई बटे चार वर्ग मीटर। अब मैं बतानी प्रायिकता पी वृत्त के अंदर गिरने की, वृत्त के अंदर गिरने की, तो पी वृत्त के अंदर गिरना, इसकी प्रायिकता वो हो जाएगी वृत्त के अंदर गिरने के जो अनुकूल परिणाम हैं वो हमारे पास हैं पाई बटे चार, क्योंकि वो इसी जगह के अंदर, इसी एरिया के अंदर गिरेगा, बटे कुल संभावित परिणाम, कुल हमारे पास ये आयताकार का क्षेत्रफल वो हमारे पास है छः, तो ये हो जाएगा पाई बटे चौबीस, ये इसका आंसर होगा।